हेलो फ्रेंड, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है नेटवर्क टोपोलॉजी। जैसे कि टोपोलॉजी क्या होती है, टोपोलॉजी कितने प्रकार की होती है और उनके हर एक टाइप्स के बारे में हम देखने वाले हैं। तो फ्रेंड, अगर अभी तक आप चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए फ्रेंड, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। टोपोलॉजी नेटवर्क की आकृति या लेआउट को टोपोलॉजी कहा जाता है। टोपोलॉजी नेटवर्क के स्ट्रक्चर को डिफाइन करती है कि किस तरह से नेटवर्क में सारे डिवाइसेस आपस में एक दूसरे से जुड़े हैं। नेटवर्क टोपोलॉजी वह विधि है जिसमें कंप्यूटर फिजिकली या लॉजिकली आपस में एक दूसरे से जुड़े होते हैं। यानी कि फ्रेंड, टोपोलॉजी वह विधि है जिसमें कंप्यूटर्स भौतिक रूप से आपस में परस्पर कनेक्टेड होते हैं। अगर हम सरल शब्दों में देखें तो ग्रुप ऑफ पीसी वायर के माध्यम से किसी नेटवर्क से जुड़े हैं तो उनसे जो पैटर्न क्रिएट होता है उसी को हम टोपोलॉजी कहते हैं। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। आगे हम इसके टाइप्स को देखने वाले हैं। Type of topology, टोपोलॉजी के प्रकार। टोपोलॉजी सामान्यतः निम्न प्रकार की होती है, जिसमें से पहला है आपका बस टोपोलॉजी, दूसरा है आपका रिंग टोपोलॉजी, तीसरा है स्टार टोपोलॉजी, चौथा है आपका मैश टोपोलॉजी और पांचवा है आपका ट्री टोपोलॉजी। तो चलिए फ्रेंड, एक एक करके हम इनके बारे में देखते हैं। पहला है आपका बस टोपोलॉजी। बस टोपोलॉजी में सारे कंप्यूटर एक सिंगल वायर केबल से आपस में जुड़े होते हैं। बस टोपोलॉजी को लीनियर टोपोलॉजी भी कहा जाता है। एक लीनियर बस टोपोलॉजी में प्रत्येक कंप्यूटर केबल के सिंगल लेंथ द्वारा आपस में कनेक्ट होते हैं एवं उसके दोनों सिरे पर टर्मिनेटर लगा होता है। यानी कि फ्रेंड, बस टोपोलॉजी में सारे पीसीज एक सिंगल कोएक्सियल केबल से कनेक्टेड होते हैं और केबल के दोनों एंड पर टर्मिनेटर लगा होता है। इस केबल को बैकबोन केबल भी कहते हैं। बस टोपोलॉजी एक पैसिव टोपोलॉजी होती है, जिसका अर्थ है कि एक समय में केवल एक कंप्यूटर ही मैसेज को सेंड कर सकता है। वहीं अगर बस टोपोलॉजी के एडवांटेज को देखें तो बस टोपोलॉजी काफ़ी सस्ती टोपोलॉजी होती है। बस टोपोलॉजी में अन्य टोपोलॉजी की तुलना में कम केबल की आवश्यकता होती है। बस टोपोलॉजी को आसानी से इंस्टॉल भी किया जा सकता है।
बस टोपोलॉजी में एक कंप्यूटर के फेल होने से संपूर्ण नेटवर्क पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। वहीं अगर इसके डिसएडवांटेज को देखें तो बस टोपोलॉजी में केबल की लंबाई सीमित होती है, यानी कि फ्रेंड बस टोपोलॉजी में हम एक सीमित लंबाई तक ही कंप्यूटर को जोड़ सकते हैं। दूसरा है आपका मेन केबल ब्रेक होने से पूरा नेटवर्क बाधित हो जाता है, यानी कि फ्रेंड अगर आपका मेन केबल यानी जो बैकबोन है अगर वही टूट जाए तो पूरा नेटवर्क आपका फेल हो जाता है। नेक्स्ट टोपोलॉजी है आपकी Ring टोपोलॉजी। तो चलिए फ्रेंड हम देखते हैं Ring टोपोलॉजी के बारे में। Ring टोपोलॉजी में कंप्यूटर को एक वृत्त के रूप में अरेंज किया जाता है। इस टोपोलॉजी में कोई कंप्यूटर होस्ट या मुख्य कंट्रोलिंग कंप्यूटर नहीं होता है। Ring टोपोलॉजी में सारे कंप्यूटर कोएक्सियल केबल के द्वारा एक सर्कल के रूप में आपस में जुड़े होते हैं। Ring टोपोलॉजी से जुड़े प्रत्येक कंप्यूटर रिपीटर के रूप में कार्य करते हैं। इसमें डाटा का जो ट्रांसमिशन होता है वो यूनिडायरेक्शनल होता है, यानी कि डाटा एक ही दिशा में फ्लो होता है। वहीं अगर Ring टोपोलॉजी के एडवांटेज की बात करें तो Ring टोपोलॉजी को क्रिएट करना आसान होता है। दूसरा है आपका इसमें किसी भी सेंट्रल डिवाइस की आवश्यकता नहीं होती है। तीसरा है आपका इसको मैनेज करना आसान होता है। अगर वहीं इसके डिसएडवांटेज को देखें तो Ring टोपोलॉजी में प्रत्येक कंप्यूटर एक दूसरे पर निर्भर होते हैं। दूसरा वहीं है आपका इस टोपोलॉजी में एक कंप्यूटर के ख़राब होने से संपूर्ण नेटवर्क बाधित हो जाता है, यानी कि फ्रेंड अगर Ring टोपोलॉजी में कोई एक पीसी आपका ख़राब हो जाता है तो पूरा नेटवर्क आपका फेल हो जाएगा, क्योंकि इसमें प्रत्येक डिवाइस रिपीटर के रूप में कार्य करती हैं। नेक्स्ट है आपका Star topology. Star topology में प्रत्येक कंप्यूटर एक सेंट्रल हब से कनेक्टेड होता है। हब एक कंप्यूटर या डिवाइस होता है जो इससे जुड़े सभी कंप्यूटर को डाटा ट्रांसमिट करता है। सेंट्रल हब एक कंप्यूटर या सर्वर होता है जो पूरे नेटवर्क को मैनेज करता है। Star टोपोलॉजी में किसी कंप्यूटर या सर्वर को मैसेज ट्रांसमिट करने के लिए हब का उपयोग किया जाता है। हब मैसेज को ब्रॉडकास्ट करने में प्रयोग होता है। वहीं अगर हम Star टोपोलॉजी के एडवांटेज को देखें तो Star टोपोलॉजी नेटवर्क को फास्ट बनाने में आसान होता है। इस टोपोलॉजी में एक लोकल कंप्यूटर के ख़राब होने से संपूर्ण नेटवर्क पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, क्योंकि इसमें सारे कंप्यूटर आपस में ना जुड़कर बल्कि एक सेंट्रल हब से कनेक्ट होते हैं। तीसरा है आपका इस टोपोलॉजी में कंप्यूटर को जोड़ना एवं हटाना आसान होता है। वहीं अगर हम इसके डिसएडवांटेज की बात करें तो Star topology में यदि सेंट्रल हब खराब हो जाता है तो संपूर्ण नेटवर्क फेल हो जाता है। यानी कि फ्रेंड, अगर आपका सेंट्रल हब ही ख़राब हो जाए तो उस समय आपका पूरा नेटवर्क फेल हो जाएगा, क्योंकि Star टोपोलॉजी में जो मेन है वो आपका हब ही है। सेकंड है आपका, यह टोपोलॉजी उपयोग करने में काफ़ी महंगी होती है। वहीं तीसरा है आपका, इसमें प्रयोग की जाने वाली केबल की कास्ट अधिक होती है। नेक्स्ट है आपका मेश टोपोलॉजी। मेश टोपोलॉजी में प्रत्येक नोड आपस में एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं, यानी इस टोपोलॉजी में प्रत्येक कंप्यूटर नेटवर्क के अन्य सभी कंप्यूटरों से जुड़े होते हैं। इस टोपोलॉजी में अगर कोई एक डिवाइस फेल या ख़राब हो जाती है तो उससे संपूर्ण नेटवर्क पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, क्योंकि इसमें सारे कंप्यूटर कहीं ना कहीं से एक दूसरे से आपस में कनेक्ट होते हैं। मेश टोपोलॉजी काफ़ी महंगी टोपोलॉजी होती है। मेश टोपोलॉजी के एडवांटेज की बात करें तो इस टोपोलॉजी में कई कंप्यूटर एक साथ डाटा ट्रांसमिट कर सकते हैं। इसमें किसी एक नोड की त्रुटि होने पर भी डाटा ट्रांसमिट होता है। मेश टोपोलॉजी के डिसएडवांटेज की बात करें तो मेश टोपोलॉजी काफ़ी महंगी टोपोलॉजी होती है और सेकंड है आपका मेश टोपोलॉजी को मैनेज करना भी काफ़ी कठिन होता है। नेक्स्ट है tree topology. Tree topology bus topology एवं Star टोपोलॉजी दोनों का संयोजन होता है। ट्री टोपोलॉजी में Star टोपोलॉजी की तरह एक होस्ट कंप्यूटर होता है और बस टोपोलॉजी की तरह सारे कंप्यूटर एक केबल से जुड़े होते हैं। इस टोपोलॉजी का आकार एक पेड़ जैसा दिखाई देता है, जिसके कारण इसे ट्री टोपोलॉजी कहा जाता है। एडवांटेज ऑफ ट्री टोपोलॉजी, इसके एडवांटेज की बात करें तो इस टोपोलॉजी को इंस्टॉल करना काफ़ी सरल होता है। सेकंड है आपका, इसमें प्रत्येक डिवाइस का पॉइंट टू पॉइंट कनेक्शन होता है, जिससे आसानी से एरर को डिटेक्ट किया जाता है। यानी कि फ्रेंड, इसके पॉइंट टू पॉइंट कनेक्शन से इसमें एरर को आसानी से ढूंढा जा सकता है।
वहीं अगर इसके डिसएडवांटेज को देखें तो इसको मैनेज करना काफ़ी कठिन होता है। सेकंड है आपका, इसमें अधिक केबल का उपयोग होता है। यह टोपोलॉजी काफ़ी महंगी भी होती है। इसमें मुख्य नोड के ब्रेक होने से पूरा नेटवर्क प्रभावित होता है। नेक्स्ट है आपका हाइब्रिड टोपोलॉजी। हाइब्रिड टोपोलॉजी एक ऐसी नेटवर्क टोपोलॉजी है जो कई अन्य टोपोलॉजी से मिलकर बनी होती है। इस टोपोलॉजी में दो या दो से अधिक टोपोलॉजी शामिल होती है। यह नेटवर्क टोपोलॉजी ऑफिस, कैंपस आदि के लिए डिजाइन किया जाता है। हाइब्रिड टोपोलॉजी काफ़ी महंगी टोपोलॉजी होती है। वहीं फ्रेंड अगर हम हाइब्रिड टोपोलॉजी के एडवांटेज की बात करें तो यह एक बड़े ऑफिस एवं संस्थान के लिए हाइब्रिड टोपोलॉजी अच्छी होती है। हाइब्रिड टोपोलॉजी में एरर को आसानी से खोजा जा सकता है। हाइब्रिड टोपोलॉजी एक फ्लेक्सिबल टोपोलॉजी होती है। वहीं अगर हाइब्रिड टोपोलॉजी के डिसएडवांटेज की बात करें तो हाइब्रिड टोपोलॉजी काफ़ी कॉस्टली होती है। सेकंड है आपका हाइब्रिड टोपोलॉजी को इंस्टॉल करना काफ़ी कठिन होता है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको टोपोलॉजी और इसके टाइप समझ में आ गए होंगे। फ्रेंड अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।